Hi friends, welcome back to Udcra football prediction. आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है इंग्लिश Premier League का match between Liverpool and Manchester United. ये मैच इंग्लिश फुटबॉल का one of the biggest fixture है। ये राइवलरी इस इंग्लिश फुटबॉल की सबसे पुरानी राइवलरी है और जब भी ये मैच होता है तो देखने वालों को तो मज़ा आता ही है, बट जो गेम होता है वो भी एक वर्ल्ड क्लास क्वालिटी का होता है। ठीक है, तो क्लियरली इस मैच में कोई भी क्लियर कट फेवरेट नहीं होगा, बट हम ऑन फॉर्म अगर जाएं तो मैनचेस्टर यूनाइटेड इस वक्त एक अमेजिंग फॉर्म में चल रही है। कोई भी Team इनके सामने आ रही है वो हार के जा रही है, चाहे वो रियल मैड्रिड, I am sorry, चाहे वो बार्सिलोना हो, चाहे वो वेस्ट हैम हो, चाहे उससे पहले न्यूकासल हो। ठीक है, तो फॉर्म बहुत शानदार है यूनाइटेड का। और लिवरपूल की बात करें तो रिसेंटली इन्होंने भी अपना फॉर्म वापस पाया है। अगर एक मैच अगेंस्ट रियल मैड्रिड छोड़ दें हम, जो कि ये लोग बहुत बुरी तरह से हारे थे, फाइव टू के स्कोर लाइन से हारे थे, जो कि एक शर्मनाक हार थी, वो भी एनफील्ड पे। Anfield is considered like a fortress for Liverpool because आप अगर प्रीवियस ईयर्स में भी जाएंगे तो मे बी लीग में ये अच्छा ना कर रहे हों, बट चैम्पियंस लीग वॉज हमें में हमेशा ये लोग अच्छा करते थे because only one factor, Anfield. Anfield पे जो एटमॉस्फेयर होता है वो एक अलग ही लेवल का होता है और जो अपोजिंग Team होती है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं कि डोमिनेटिंग होता है और मैक्सिमम Team सकम कर जाती हैं उस प्रेशर के अंदर। बट क्योंकि यूनाइटेड इंग्लैंड की ही Team है तो they know what to expect there, तो I think they will be mentally prepared. और इस टाइम एरिक टेन हाग की Team अलग ही कॉन्फिडेंस में है, ये लोग कहीं से भी मैच जीत के जा रहे हैं। सेकेंड स्ट्रिंग Team उतारी थी अगेंस्ट वेस्ट हैम, बट फिर भी एंड में दो गोल मार के ये लोग जीत गए। ठीक है, तो form wise United, but Anfield factor अगर आप कंसिडर करेंगे तो लिवरपूल, तो हो सकता है आपको एक ड्रॉ मैच देखने को मिले। ठीक है, या फिर ये भी हो सकता है वन नील की स्कोर लाइन आपको देखने को मिले ईदर साइड। ठीक है, तो एसएल के लिए उतना तो अच्छा मैच नहीं है ये, बट grand league के लिए ये बहुत ही शानदार मैच है। ठीक है, तो आइए एक बार Prediction करते हैं, क्या क्या लाइनअप्स रहेंगी, क्या इंजरीज हैं, कौन से प्लेयर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं लीग स्टैंडिंग, दोनों टीम्स की क्या पोजीशन है लीग में इस वक्त और क्या स्टेक पे रहेगा आज के मैच में। तो आप देख सकते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड थर्ड पोजीशन पे है, चौबीस मैचेस खेले हैं इन्होंने, दो मैचेस कम खेले हैं from Manchester City and Arsenal, तो टू गेम्स इन हैंड है। ठीक है, तो ऑब्वियसली अगर यूनाइटेड थोड़ा सा भी ग्लिमर चाहती है लीग जीतने का, जो कि I don't think एक रियलिस्टिक चांस है, but still you never know, अगर यूनाइटेड अपने सारे मैचेस जीत जाए और आर्सेनल और मैन सिटी एक दो मैचेस हार जाएं तो may be Man United league जीत सकती है। बट वो बहुत लंबा मतलब सोच हो गई कि ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, तो अभी तो नहीं लग रहा है कि यूनाइटेड लीग जीत पाएगी, but still they are in top four, third position पे ये आ चुके हैं, तो ऑब्वियसली दूसरी टीम्स को थ्रेटन तो कर ही रहे हैं। वहीं लिवरपूल की बात की जाए तो एक बार मैं फुल टेबल खोल लेता हूँ। अगर आप लिवरपूल की बात करें तो 24 मैचेस में से 11 विन हैं और 6 लॉसेज हैं, सॉरी 6 ड्रॉ हैं और 7 लॉसेज हैं। और आप देख सकते हैं टोटल पॉइंट्स 39 हैं। इन्होंने भी 24 मैचेस खेले हैं, इनके पास भी 2 गेम्स इन हैंड है from Arsenal and Manchester City. But इनकी कोशिश है कि टॉप 4 में इनको आना है, चैंपियंस लीग स्पॉट इनको चाहिए, because obviously जो वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स हैं वो चैंपियंस लीग में खेलना चाहते हैं और इतने बड़े क्लब में अगर चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई ना कर पाए तो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग रहता है। तो दोनों ही Team 3 पॉइंट्स के लिए बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं भूखी होंगी, क्योंकि दोनों के लिए 3 पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो बात कर लेते हैं लिवरपूल के होम फॉर्म की। ठीक है, अगर हम लिवरपूल का होम फॉर्म देखें तो आप देख सकते हैं कि पूरे सीज़न में अपने ग्राउंड एनफील्ड पे ये सिर्फ एक मैच हारे हैं। ठीक है, तो क्लियरली होम पे ये डोमिनेट करते हैं, ईजिली नहीं हारते हैं। ठीक है, तो अगर यूनाइटेड को आज हराना है इनको तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देना पड़ेगा, कुछ आउट ऑफ द ऑर्डिनरी देना पड़ेगा। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें यूनाइटेड के अवे फॉर्म की, तो यूनाइटेड का आप अवे फॉर्म देख सकते हैं, 12 में 6 विन्स हैं, 2 ड्रॉ हैं, 4 लॉसेज हैं। बट ये जो 4 लॉसेज हैं ये काफ़ी टाइम पहले आए थे जब इनका फॉर्म थोड़ा ख़राब चल रहा था। रिसेंटली ये कोई भी मैचेस नहीं हारे हैं। I think after the World Cup सिर्फ एक मैच हारे हैं और एक ड्रॉ हुआ है। ठीक है, तो बहुत ही शानदार इनका परफॉर्मेंस है आफ्टर द वर्ल्ड कप। तो क्लियरली दोनों ही टीम्स आप कह सकते हैं न्यूट्रल हैं और कोई भी मैच जीत सकता है। बट स्टिल हम फॉर्म पे जाएंगे, हम प्लेयर्स पे जाएंगे, हमें प्लेयर्स फैंटेसी के लिए पिक करने हैं तो हमें पॉइंट्स पे ध्यान देना है कि हमें पॉइंट्स कौन देगा ज़्यादा। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहली बात, मुझे ऐसा लगता है इस, इस मैच में पोजेशन ज़्यादा लिवरपूल रखने वाली है। ठीक है, क्योंकि जब भी अपने होम पे खेलते हैं तो पोजेशन डोमिनेट करते हैं। ठीक है, और कुछ इंजरी कंसर्न्स हैं, एक बार इंजरीज देख लेते हैं क्या क्या हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं लुइस डियाज और थियागो अल्कांट्रा दोनों इंजरी की वजह से बाहर हैं, ये दोनों स्टार्ट नहीं करेंगे। ठीक है, देन कैल्विन रैमजे की बात की जाए तो ये भी इंजर्ड हैं और लॉन्ग टर्म इंजरी हैं। अर्थर भी डाउटफुल हैं, जहाँ तक है ये स्टार्ट नहीं करेंगे। देन नैबी कीटा और जो गोमेज़ भी डाउटफुल हैं इस मैच में। नैबी कीटा को अगेंस्ट क्रिस्टल पैलेस एक नॉक हुआ था, तो we don't know कि कितना फिट हैं। इनको आई थिंक असेस किया जाएगा मैच से पहले, स्टार्ट देना है या नहीं। और जो गोमेज़ की बात करें तो इनको मसल इंजरी हुई है और मोस्ट प्रोबेबली ये स्टार्ट नहीं करेंगे। वहीं मैनचेस्टर यूनाइटेड की बात करें तो आप देख सकते हैं Christian Eriksen, Anthony Martial, Donny van Beek, ये तीनों बाहर हैं, तीनों स्टार्ट नहीं करने वाले हैं। Christian Eriksen I think almost April even May तक के लिए इंजर्ड हैं, इनको एंकल इंजरी हुई है, ठीक है। एंथोनी मार्शियल अपनी कुछ प्रॉब्लम की वजह से नहीं खेल पा रहे हैं, ठीक है। और नेक्स्ट बात करें तो जेडन सैंचो का भी अभी श्योर नहीं है, इनको इलनेस हो गई थी जिसकी वजह से उन्होंने वेस्ट हैम के अगेंस्ट भी नहीं स्टार्ट किया था, तो I think इन्हें मैच स्टार्ट करने से पहले असेस किया जाएगा। ल्यूक शॉ की बात करें तो ये भी डाउटफुल है क्योंकि वेस्ट हैम के अगेंस्ट इन्हें इंजरी हुई थी एफए कप मैच में, तो इनको भी मैच से पहले असेस किया जाएगा, बट मुझे लगता है ल्यूक शॉ स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये तो रही मिसिंग प्लेयर्स और इंजरी अपडेट। अब कुछ मैच मैच फैक्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, पहला मैच फैक्ट क्या कहता है, Liverpool have seen over 2.5 goals in their last six matches against Manchester United in all competitions. इसका मतलब क्या हुआ कि लिवरपूल ने ढाई गोल से ज़्यादा कंसीड किए हैं लास्ट छः मैचेस में against Manchester United. That means जो लास्ट के छः मैचेस हुए हैं बिटवीन लिवरपूल एंड मैनचेस्टर, उसमें दो गोल से ज़्यादा हुए हैं, ठीक है। तो जनरली बोरिंग मैच नहीं होता है, आपको एक अटैकिंग फुटबॉल देखने को मिलता है दोनों ही एंड से। लिवरपूल अटैक करेगा, मैनचेस्टर यूनाइटेड काउंटर अटैक करेगा, ठीक है। नेक्स्ट मैच फैक्ट्स क्या कहता है, Liverpool have kept a clean sheet in their last four matches in Premier League. तो क्लियरली लास्ट फोर मैचेस से इनका डिफेंस में सुधार आया है। लास्ट फोर मैचेस में इन्होंने क्लीन शीट रखी है, एक भी गोल कंसीड नहीं किया है, तो that is a plus point for Liverpool. Next match facts की बात करें तो वो है there have been under 2.5 goal scored in Liverpool's last four games. Okay, तो लास्ट चार मैचेस की अगर बात करें जिसमें लिवरपूल इन्वॉल्व रहा है इन Premier League, उसमें ढाई से कम गोल हुए हैं। That means one nil, two nil, two one, इस टाइप की स्कोर लाइंस रही हैं, ठीक है। तो टू वन नहीं आएगा उसमें, सॉरी टू नील आएगा, वन नील आएगा, वन वन आएगा, ठीक है। टू वन तो फिर थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। Next, Man United have scored at least two goals in their last five matches in the Premier League. Manchester United clearly ये बता रहा है कि एक अच्छे गोल स्कोरिंग फॉर्म में है, लास्ट के पांच मैचेस में उन्होंने कम से कम दो गोल तो मारे ही मारे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली अटैकिंगली काफ़ी अच्छा है, मिडफील्ड इनका बहुत शानदार है। नेक्स्ट मैच फैक्ट की बात करें तो कहता है कि Manchester United are undefeated in ten of their last eleven matches in the Premier League. तो ये मैच फैक्ट भी मैनचेस्टर यूनाइटेड के फेवर में जाता है कि कहता है कि मैनचेस्टर यूनाइटेड लास्ट के ग्यारह में से दस मैचेस में अनडिफीटेड है इन द Premier League, ठीक है। तो क्लियरली मैनचेस्टर यूनाइटेड के बारे में ज़्यादा पॉजिटिव है। एक तो ये लोग गोल मार रहे हैं, दूसरा अनडिफीटेड है लास्ट के ग्यारह में से दस मैचेस में। लिवरपूल का प्लस पॉइंट है वो क्लीन शीट रखे हैं लास्ट चार मैचेस में प्रीमियर लीग में, ठीक है, तो देख लेंगे। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं Prediction की। तो ये बता रहा है कि both sides are coming into this game in form and this fixture has produced 18 goals in last four Premier League meetings. तो क्लियरली बता रहा है कि दोनों ही Team इस मैच में फॉर्म के साथ आ रही हैं और इस मैच में पिछले चार मैचेस में जो ये फिक्सचर है between Liverpool and Manchester United 18 goal हुए हैं। That means चार गोल से ज़्यादा हुए हैं एवरेज पर मैच, ठीक है। तो बोरिंग मैच तो नहीं रहा है, ठीक है। So expect quite an end to end game which Jurgen Klopp side might just win given their brilliant home league form this season. Okay, तो ये ये कह रहा है कि आपको काफ़ी end to end game game देखने को मिल सकता है। That means एक बार यूनाइटेड अटैक करेगा, देन एक बार लिवरपूल अटैक करेगा, देन यूनाइटेड अटैक करेगा, देन लिवरपूल अटैक करेगा। That means full on attacking game देखने को मिल सकता है आपको, और हो सकता है कि होम एडवांटेज की वजह से लिवरपूल इस मैच को एज कर जाए, ठीक है। यहाँ पर Prediction three two score line दिया गया है, बट मुझे नहीं लगता इतना हाई स्कोर लाइन जाएगा। मुझे लगता है ड्रॉ होगा तो वन वन, ठीक है, नहीं तो टू वन जाएगा इधर यूनाइटेड या लिवरपूल के फेवर में, ठीक है। मुझे जो लग रहा है कि यूनाइटेड जिस फॉर्म में है इस वक्त, इनको इस वक्त हराना बहुत मुश्किल है। ये एक्चुअली एक फॉर्म आती है Team की, जब एक पीरियड के बाद वो लोग एक उस फॉर्म को पकड़ते हैं जब सब प्लेयर्स एक साथ टिक करते हैं। तो जब ऐसा होता है टीम्स के साथ तो आप गेस नहीं कर सकते आज कौन सा प्लेयर चलेगा, हर दिन डिफरेंट प्लेयर चलता है, ठीक है। तो मुझे लगता है यूनाइटेड कुछ उस फॉर्म में है, तो लिवरपूल के लिए काफ़ी मुश्किल होने वाला है। But only advantage Liverpool has that they are playing at Anfield, ठीक है। तो आइए एक बार अपनी Team बना लेते हैं, Team का सिलेक्शन कर लेते हैं। तो एक सेकेंड दोस्तों, तो देखिए सबसे पहले चलते हैं स्ट्राइकर सेक्शन में। स्ट्राइकर सेक्शन में रैशफोर्ड सबसे ज़्यादा फॉर्म में है, टोटल चौदह गोल मार चुके हैं अभी तक प्रीमियर लीग में, ठीक है, तीन असिस्ट हैं इनके। तो I think he is in amazing form और मुझे लगता है कि आज स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। देन आपको दिख रहे हैं डार्विन नूनियस, थोड़ा सा इनकन्सिस्टेंट है, क्लिनिकल नहीं है गोल स्कोरिंग में, उतना फिनिश नहीं कर पाते हैं, चांसेस तो इन्हें बहुत मिलते हैं, बट आप इन्हें पिक भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर एक सेफ Team लेनी है तो आप इनको पिक करके चलिए, ठीक है। देन नेक्स्ट आपको दिखेंगे दो ऑप्शन और हैं आपके पास स्ट्राइकर सेक्शन में, कोडी गैक्पो एंड वैग वेगहॉस्ट।
गैकपो की बात की जाए देखिए तो अगर गोल मारा तो तो ये पॉइंट्स देंगे, लेकिन अगर गोल नहीं मारा तो ये साठ पैंसठ मिनट के आसपास सब्सटीट्यूट हो जाएंगे, ठीक है। Then हो सकता है जोटा को लाया जाए, ठीक है, तो इनके साथ ये प्रॉब्लम है। वेगहॉस्ट की बात की जाए तो ये थोड़ा सा डीप खेल रहे हैं, उतना ये अपनी जो स्ट्राइकर की पोजीशन है उस पर नहीं रह रहे हैं, वहाँ पे जनरली रैशफोर्ड आपको दिख रहे हैं। तो गोल से देखिए, हेडर से तो बहुत शानदार प्लेयर है ये, वर्ल्ड कप में भी हमने देखा था इसने कैसे अगेंस्ट अर्जेंटीना वापसी कराई थी नीदरलैंड्स को गोल मार के फ्रॉम हेडर। तो मे बी ल्यूक शॉ या फिर वैन बिसाका क्रॉस करें और ये हेडर से गोल कर सकते हैं। इवन ब्रूनो भी असिस्ट प्रोवाइड कर सकते हैं और वेगहॉस्ट हेडर से बहुत अच्छे हैं, बट वो थोड़ा सा रिस्की पिक हो जाएगा because ये फॉर्म में नहीं है और डीप खेल रहे हैं, तो गोल स्कोरिंग चांसेस बना रहे हैं बजाय कि खुद गोल करने के, ठीक है। तो इसलिए मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ अभी के लिए इस Team में। Then midfield में अगर हम आएँ तो आपको सबसे पहले देखेंगे Bruno Fernandes, fittest player in Manchester United, in fact in Premier League में बोलूँगा one of the fittest players. Her match खेलता है बंदा, चाहे कप का मैच हो, चाहे चैंपियंस लीग का मैच हो, चाहे प्रीमियर लीग का मैच हो, ठीक है, और हर मैच में परफॉर्म करता है। मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर आप कह सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन परसेंटेज आपको बता रहा है कि बंदे ने क्या किया है इस सीज़न, ठीक है, तो इनको तो हमें पिक करना ही करना है। Then मो साला, देखिए most prolific goal scorer for Liverpool, ठीक है, मोस्ट कंसिस्टेंट, चार पांच सीजन से लगातार स्कोर कर रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर हैं, तो इनको भी मिस नहीं कर सकते हैं, स्पेशली एनफील्ड पे इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, तो ड्रॉप नहीं करना है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं Casemiro, the man for the big moment, ठीक है, हमेशा बड़े मैचेस में अच्छा परफॉर्म करता है। आज के मैच में आपको अच्छे खासे टैकल, इंटरसेप्शन, पासेस के पॉइंट देके जा सकता है, इवन गोल स्कोरर भी हो सकता है, ठीक है, तो इनको हम बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे। Then आपको दिख रहे हैं थियागो अल्कंटारा, ये स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। एंथनी हो सकता है स्टार्ट करें, अगर स्टार्ट करेंगे तो फॉर्म इनका अच्छा है। I think in against Newcastle इन्होंने गोल मारा था in the English League Cup final, जी हाँ, उसमें इन्होंने गोल मारा था, तो फॉर्म अच्छा है इनका, परफॉर्मेंस अच्छा है, बट इनके साथ भी वही प्रॉब्लम है, साठ मिनट मिलते हैं इन्हें, उसमें ये कुछ कर पाएंगे तो कर पाएंगे, अदरवाइज इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा। तो सेफ Team में तो इन्हें पिक नहीं करेंगे, बट हाँ एज अ गेम चेंजर आप पिक कर सकते हैं। स्पेशली इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, अगर स्टार्टिंग लाइनअप में आपको रॉबर्टसन नहीं दिखते हैं फ्रॉम लिवरपूल, ठीक है, तो आप इनको पिक कर सकते हैं, because then I think Tsimikas खेलेंगे और जो कि इतना रेगुलरली स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, तो we don't know वो कैसा परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो अगर रॉबर्टसन नहीं स्टार्ट करते हैं then he can be a good pick, ठीक है। जॉर्डन सेंचो का अभी श्योर नहीं है स्टार्ट करेंगे नहीं करेंगे। Fred, one of the most consistent player, in form player from Manchester United, goal भी मार रहे हैं, असिस्ट भी प्रोवाइड कर रहे हैं और डिफेंसिव वर्क तो ये करते ही हैं, वर्क रेट तो इनका अमेजिंग रहता है, ठीक है। तो इनको मैं पिक कर रहा हूँ अपनी Team में।
देन आपको दिख रहे हैं Harvey Elliott, most probably start नहीं करेंगे, ठीक है। जॉर्डन हैंडरसन, फाबिनियो इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है तो इनको मैं कंसिडर नहीं कर रहा हूँ। अब आते हैं डिफेंस में। डिफेंस में सबसे पहले आपको दिख रहे हैं वर्जिल वैन डाइक, ठीक है, तो इनको आप पिक कर सकते हैं, सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, ठीक है। बट इनके साथ प्रॉब्लम ये है अगर इनका गोल नहीं आता है तो ये टैकल इंटरसेप्शन और के पॉइंट्स उतने नहीं देते हैं, मेजरली इनके पासेस के ही पॉइंट आते हैं। बट क्योंकि आज मैच इतना बड़ा है और सिलेक्शन परसेंटेज इनका काफ़ी हाई है तो हम इनको पिक करके चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, इनको भी ड्रॉप नहीं करना है क्योंकि ये सेट पीसेस लेते हैं, डायरेक्ट फ्री किक्स लेते हैं, एक सरप्राइज गोल स्कोरर हो सकते हैं आज के मैच में, ठीक है। देन आपको दिख रहे हैं ल्यूक शॉ, अगर ये स्टार्ट करेंगे तो बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना, इस बंदे के क्रॉसेस बहुत शानदार हैं, बहुत ही पिन पॉइंट क्रॉसेस करता है ये, असिस्ट आने का चांस इसका बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। देन रॉबर्टसन का भी श्योर नहीं है स्टार्ट करेंगे या नहीं करेंगे, ठीक है, तो मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ अभी के लिए। Then Lisandro Martinez, again one of the best defenders in Premier League, ठीक है। देखिए ये बंदा कभी भी बैक ऑफ नहीं करता है, ठीक है, ये इसकी हाइट भले ही कम हो लेकिन अगर आप इसका रिकॉर्ड देखेंगे प्रीमियर लीग तो one of the best defenders, ठीक है, वन ऑन वन में ये हमेशा अच्छा करता है, ग्राउंड डुअल्स इसके अच्छे हैं, एयर डुअल्स इसके अच्छे हैं, ठीक है, तो इसको मैं ड्रॉप करके बिल्कुल भी नहीं चलूँगा, ठीक है। तो देखिए ये दस प्लेयर हमारी Team में फाइनल हैं। अब लास्ट प्लेयर हमें कौन सा पिक करना है, देखिए गोलकीपर का मैं आपको बताऊं फिफ्टी फिफ्टी है, आप किसी को भी पिक कर सकते हैं। अगर आप फॉर्म पे जाएंगे तो I think David De Gea को पिक करना चाहिए आपको, बिकॉज अमेजिंग सेव्स किए हैं इन्होंने अगेंस्ट लेस्टर सिटी। अगर आपने मैच देखा होगा तो आई थिंक लेस्टर को पहले बीस पच्चीस मिनट में ही टू से थ्री नील अप होना चाहिए था, but only because of David De Gea वो ऐसा नहीं कर पाए। और रिसेंटली आई थिंक इन्होंने हंड्रेड क्लीन शीट्स पूरी करी थी शायद अपनी प्रीमियर लीग में, आई थिंक हंड्रेड ही थी, जी हाँ। और एलिसन की बात की जाए तो अभी जो इन्होंने रिसेंटली ब्लंडर किया है अगेंस्ट रियाल मैड्रिड, तो थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि कॉन्फिडेंस उतना हाई नहीं होगा। देखिए गोलकीपर दोनों वर्ल्ड क्लास हैं, दोनों बहुत अच्छे हैं, ऐसा नहीं है। अब देखिए गलती से किसी से भी हो सकती है, बट हाँ ये है कि थोड़ा सा तो मोरल डाउन होता है। तो चलिए अभी के लिए हम इनफॉर्म डेविड डिजिया को पिक करते हैं, ठीक है। तो हमारी Team कुछ इस तरीके से रहेगी। अब कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात। तो देखिए सबसे सेफ कैप्टन है रैशफोर्ड, अमेजिंग फॉर्म में है, स्ट्राइकिंग पोजीशन पे रहेंगे, थ्रेट रहेंगे, इनको रोकना बहुत बड़ा टारगेट रहेगा फॉर मैनचेस्टर फॉर लिवरपूल। तो आई थिंक कैप्टन इन्हीं को बनाना सेफ रहेगा, मैं इन्हीं को कैप्टन बना के चल रहा हूँ, ठीक है। वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ब्रूनो को बना सकते हैं या फिर आप मोहम्मद साला को बना सकते हैं। अगर आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है साला का गोल आएगा तो आप साला को बनाइए, बट अगर साला का गोल नहीं आता है और ब्रूनो का भी गोल नहीं आता है तो ब्रूनो आपको ज़्यादा पॉइंट दे के जाएंगे, ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। तो अभी के लिए मैं साला को बना रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये मैच ड्रॉ होने वाला है और दोनों Team स्कोर करने वाली हैं, ठीक है। तो अभी के लिए जो हमारी Team है वो कुछ इस तरीके से है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है हमारी Team, ठीक है। तो देख लेते हैं लाइनअप्स आने के बाद क्या चेंजेस रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम भी अपनी Team में चेंजेस करेंगे। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जीएल टीम्स भी मिलेंगी आपको इस मैच की, प्राइम Team भी मिलेगी आपको, बट टेलीग्राम चैनल पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम चैनल से जुड़ना, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।